हालो दोस्तों विल्कम बैक आपसाब फिट सोगत मिर्शनल पर जैसा कि हर एक नए टॉपिक के साहता हूँ तो आज हम बात करने वाले हैं कोई फिचे के बारे में देख सके हैं अलग अलग वरेटी के बहुत सरे टेप्स के कोई फिचे आते हैं तो इसके बारे में आज वीड और इंस सालों तक जी लेती है तो इसी तरफ जापाण में जो हर एक घर के अंदर इसको रखा जाता है compared to dog and pets यह ज़्यादा रखायाता है क्योंकि यह उनको सालों से यह वहाँ से ज़्यादा आई है fishes तो वहाँ से लेकर import होकर सब जगा से आई है तो बहुत ही unique होती है और इसको यह fishes जो है 3 feet तक भी बड़ी हो जाती है अगर इनको proper care करें बड़ी होता है कि सर आप इसको care करें कितनी बड़ी ट्याइक करें actually यह fishes जो है यह pond की fishes है aquarium में भी रख सकते हैं कोई दिक्कत नहीं लेकिन यह pond में ज़्यादा रखायाता है जितना गहराई का pond होगा उतना अच्छा रहेगा क्योंकि यह survive करती है बहुत ही cold temperature में भी सरोई कर जाती है warm water में भी सरोई कर जाती है बहुत ही hard होते है इसलिए इसको रखना बहुत सारे लोग पसंद करते है अगर आप इसको घर में रखने के सोच रहे हैं तो minimum आपके पास 4 feet tank होना चाहिए 4-5 feet होना चाहिए 3 feet भी छोटी हो जाएगी इसलिए आपने देखा मैंने अभी तक कोई fish नहीं रखा है क्योंकि इसके लिए बड़ी tank requirement होती है ज्यादा खाती है ज्यादा poop करती है और इसकी requirement भी ज्यादा होती है बहुत ही बड़ी हो जाती है starting 2 साल जिसकी होती है life span उसमें बहुत जल्दी बड़ी होती रहती है आप expect भी नहीं कर पाऊगे इतनी जल्दी बड़ी होती रहती है और उसमें बहुत अलग-अलग characters आते हैं बहुत अलग-अलग pattern आते हैं जैसा कि white देखते हैं, black आते हैं और tank की size की बात करें तो इसके लिए minimum आपको 4 feet tank देना चाहिए minimum बता रहा हूँ, अगर maximum आपको ज्यादा रखे तो और भी दग अच्छा रहेगा बहुत सारे लग देखा हैं कि आप museum में यहां पर बड़े-बड़े tanks बना कर उसमें रखे आते हैं और pond भी बड़े रखे रहते हैं, और कहते हैं कि 1000 लीटर का pond इनको चाहिए, अगर आप इनको रख रहे हैं तो तब यह बहुत अच्छे रहते हैं इतना depth रहेगा, जितना गहराई रहेगी, pond की अच्छा रहता है, क्योंकि cold season में ज्यादा गहराई रहेगी, नीचे जाग रहे जाएंगे, तो सरोई कर जाएंगे और इसी tangmates की बारे में बात करें तो यह tangmates आपके इनको साथ Chinese high fin fish रहाती है, वो रख सकते हो, या goldfish रख सकते हो, छोटे fishes नहीं रखना चाहिए, छोटे fishes को यह attack करती है, आलंकि इसका एक unique character है कि आप इनको रख सकते हैं, लेकिन कभी-कभी क्या करती है, यह दूसरे fishes की आ लंग खाली, इस तरह के बहुत सारे experience देखने के लिए मिलता है, इसलिए better है, इनको अलग ही रखें, दूसरे fishes का mix मत करें, हाँ अगर रखना चाहते हैं, तो आप गोल्ड फिश के साथ जा सकते हैं, catfish के साथ जा सकते हैं, तो इनके साथ आप रख सकते हैं, और filtration system बहुत अच्छा होना चाहिए, क्योंकि fishes ज्यादा खाती हैं, ज्यादा फूप करती हैं, जिसके ज़िए से filter पानी बहुत जल्दी खराब जाता है, इसलिए जितना अच्छा filter रहेगा, इसलिए अच्छा filter इसलिए इसलिए अच्छा filter इसलिए मिलसा करें, और extra oxygen supply ज़रूरी है इन सकते हो, अगर design करना है, कोई pond के अंदर, या normal tank के अंदर रह सकते हो, तो इस तरह से extra oxygen pump रखें, क्योंकि ज्यादा oxygen pump रिक्वाइर करती है, compare to other fishes, goldfish और इसके लिए ज्यादा oxygen pump ज़रूरी है, और जिसलिए ज्यादा खाती है, ज्यादा फूप भी करती है, इसलिए अच्छ कुछ sand वगएरा रखें, रखें काफी है, ज्यादा decoration की ज़रूरत नहीं है, हलांकि इस tank में इस इटलेट्स की tank है, अभी यह store में वीडियो पकड़ रहा हूँ, तो temporary purpose के लिए रखा है, लेकिन आप घर में रख रहे हैं, तो ज्यादा decoration रखने की ज़रूरत नहीं है, अग tank इतना खाली रहेगा, बड़ा रहेगा, अतना अच्छा रहेगा, और जैसा कि temperature तो बता दिया, और pH level 7.0 to 9.0 तक भी इस अरोगी कर जाती है, और feeding की बात करना तो feeding जैसा कि आप इनको ओर फीट नहीं करना है, miscommunication होने के विए से बहुत सारा problem यहीं होता है, कोई fish के आता है, इस fish के अंदर क्यों, और feeding करने क्यों जैसे है, इसलिए कम मिकदर में feed करें, डैली टुटेम्स feed करना है, इतना feed करें कि 2-3 नहीं खा कर खतम कर दे, और feeding में आप इनको pellet दे सकते हो, श्रीम दे सकते हो, यह omnivore होती है, मतलब जो भी डालो आप वो खा लेती है, आ आप आलगे दे सकते हो, वेजिटेबल में आप कुकुमर दे सकते हो, ग्रीन पीस दे सकते हो, इसलिए अनेक वेरेटी साफ फिशेस इनको, जो नॉर्मल फिशेस के लिए दे सकते हो, इनके लिए especially food मिलता है, कोई fishes के लिए, वो भी दे सकते हो, बहुत best होता है उनके लिए इनका color, dark collection करने के लिए, और fast growth के लिए, और इनकी life span की बात करते हो, जैसा हमने का, 30-40 साल तक दिखा गया कि अक्वेराम के अंदर जीती है, लेकिन अगर actual बात करें तो इन life span जो उसकी 100 years तक भी होती है, अगर proper care करें तो अक्वेराम के अंदर 30-40 साल तक जी लेती है, ल इसा भी नहीं करना है, टैंक के हिसाब से कम fishes रखना है, और कम quality, मतलब कम quantity में fit करना है, अच्छी quality food दो, और filter system अच्छा इस्थेमाल कुरोत है, लेकिन aquarium होबी में क्या आता है, बहुत सार लोग beginners लाते हैं, इसको लाकर रख देते हैं, और feeding कर देते हैं, दुसरे fish करकर जाती है, वरना यह ऐसे hardy fishes है, अगर aquarium के इंदर बात के सबसे hardy fishes है, और life अगर बात करने, सबसे ज़्यादा life की ज्यादा होती है, कोई fishes की, aquarium fishes के इंदर बात करें तो, इसलिए इन चीज़ों का ध्यान रखें, इन चीज़ों का ध्यान रखें, तो आपकी fishes जोए healthy और happy र देती है, इसलिए जरूरी है कि आप इसको उपर का हिसा हमेशा बंद रखें, अगर pond मना रहे हैं, तो pond के उपर एक जाली मिलती है, कपड़े जैसे जाली, वो आपरा सकते हैं, ताकि यह जम ना कर सके, क्योंकि यह जम कर देती है, आराम से, अगर ज्यादा depth है, pond का हिसा त लेकिन फिर भी आगर बात करें, तो एक मीटर मतब तीन फीट से भी ज्यादा अगर depth होता है, pond का तो बहुत best है इनके लिए, और लाइटिंग की बात करें तो लाइटिंग जो है, डैली 8 घंटे आप इस्तेमाल दे सकते हो, 8 घंटे डैली इस्तेमाल करना लाइटिंग को, लाइट भी जा सकते हो, ज्यादा ओर लाइटिंग में नहीं देना वरना इस्टेस में आयाती है, तो इन चीजों का ध्यान रखें, तो इनकी proper care के लिए, हर हफते में एक बार 30-40% पानी चेंच करें, ताके पानी अच्छा रहे, क्लीन और क्लीर रहे, और जैसा मैंने कहा क कि फीशे से ज्यादा खाती है, ज्यादा पोटी करती है, जिसके जैसे बहुत जल्दी पानी गंदा हो जाता है, इसलिए हाफते में 30-40% पानी चेंच करते रहे, इसे क्या होता है, पानी का जो एको सिस्टम होता है, बैलेंस होता रहता है, तो हॉप वीडियो आपको मिलते जबते के लिए नमस्ते गुडबाई